पांचवे चरण में जैसे जैसे चुनाव की तारीख 20 मई नस्दीग आ रही है वैसे ही सतदल के बड़े नेता एक एक कर इस हमीर पूल लोगसभा में प्रचार अभियान को गती दे रहें महोबा जनपद में पहुँचे प्रदेश सरकार की यलशक्ति मंतरी ने भाजपा प्रत्यासी के समर्तन में जनसवा करते हुए पूर्ब से अधिक मतों से भाजपा प्रत्यासी को जिताने की ना केवल अपील की बलकि सरकार की योजनाव को बता कर आमजन को भाजपा के पाले में करने की जवर्दस्त कोशिश की गई यही नहीं उन्होंने इस मौके पर इंडियागर बंदन पर प्रहार कर कहा कि बीजेपी सरकार में समिधान को कोई खतरा नहीं है पिछडों दलितों गरीबों का इसी सरकार ने सम्मान किया है साथ ही मंता बनर जी पर भी कटाक्ष किया तो वहीं 400 पार में यूपी की 80 सीटे जीतने का दावा भी प्रिदेश के जलसंक्ती मंतरी ने किया है यहां की तस्वीर और तकदीर बदलने का काम पीम मोदी ने किया है ऐसे में आप सब का कर्तब है कि इस चुनाओं में 400 पार के मिसन को अपने एक एक वोट से पूरा करें उन्होंने हमीरपू लोगसभा के प्रत्यासिप उस्पेंसिक चंदेल के लिए वोट करने की अपीर मौजूद जन्ता से की है इस दोरान उन्होंने पत्रकारोस विवार्ता के और इडियागर बंदल पर सीधा हमला वर हुए है विपक्ष के संभिदान और लोगतंतर के उन्होंने कहा कि मोधी जी के रहते हुए ये किसी की हैसियत नहीं कि जो संभिदान उनको बदल सकेगा जबकि मोधी जी के आने के बाद से ही पिछड़ों को 27 फीजदी आरक्षन मेडिकल कॉलेज और विश्रिद्याले में दिया यही नहीं आजादी के बाद से पिछड़ो मेडिकल में केंद्री मेडिकल में अस्थान दिलवाने का किसी ने गाम के तो आदिन मोधी जी ने किया और पहली बार मंत्री मंडल में मी पिछड़ों को आजादी के बाद पहली बार इतने मंत्री बने हैं तिसरा पिछड़ा यायों के समिधान को अधिकार भी किसी ने दिया तो आदि मोधी जी ने दिया इसलिए पिछड़ों का सम्मानों चैदलितों को सम्मानों गरीबों को और देशवासियों को सम्मानों आदि मोधी जी के हाथ में आपने सफा पसपा को देखा है चौधर के मोदी जी के नित्रत में सभी गरीबों का अपना पक्का मकान है बैंक का एकाउंट है आवास है सब कुछ है आईश्मान का कार्ड है सभी लोगों का है